Hello friends, welcome to Literary Love. Channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। साथ ही अब आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे फेमस पोइट Rudyard Kipling की एक पोएम के बारे में जिसका नाम है IF. ये पोएम 1910 में पब्लिश की गई थी। 32 लाइंस की ये पोएम है और 4 ऑक्टेट्स यानी 8 लाइन स्टैंजा में बांटी गई है। हर ऑक्टेट की राइमिंग स्कीम है A B A B C D C D. Friends, IF का मतलब होता है अगर। इस पूरी पोएम में पोएट ने बहुत सारे केसेस इमेजिन किए हैं। पोएट हम सभी को कुछ बुरे सिचुएशंस बताते हैं और हमसे उम्मीद करते हैं कि हम उस सिचुएशन में अपना बेस्ट बिहेवियर दिखाएं। अगर हम ऐसा कर पाते हैं तो हम एक सक्सेसफुल मैन बन सकते हैं, यानी हम अपने अंदर की अच्छाई को बाहर ला सकते हैं। फ्रेंड्स, पोएम की कई लाइंस की शुरुआत इस वर्ड से ही होती है, IF से, इसीलिए ये पोएम का टाइटल भी रखा गया है। फ्रेंड्स, Rudyard Kipling एक English journalist, short story writer, poet और नॉवलिस्ट थे और उनका जन्म हुआ था 30 दिसंबर 1865 में। उनकी डेथ हुई थी 18 जनवरी 1936 में। फ्रेंड्स, एक और बात यहाँ पे गौर करने वाली है कि इनका जन्म इंडिया में हुआ था और इस बात ने उनके राइटिंग करियर पे बहुत ज़्यादा असर डाला था। उनकी वर्क्स में इंडियन कल्चर बहुत नज़र आता है। साथ ही उन्हें नोबेल प्राइज़ इन लिटरेचर मिला था और ये अवार्ड पाने वाले वो पहले इंग्लिश लैंग्वेज राइटर थे। इससे पहले भी कई राइटर्स को मिलता था, पर इंग्लिश लैंग्वेज के राइटर में नोबेल प्राइज़ पाने वाले ये पहले थे। और इनकी फेमस वर्क्स में the Jungle Book, Just So Stories, Kim, Captain's Courageous, If, Gunga Din, the White Man's Burden, ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब पोएम की टेक्स्ट पर आते हैं और इसे लाइन बाय लाइन रीड कर समझने की कोशिश करते हैं। If you can keep your head when all about you are losing theirs and blaming it on you, यानी अगर तुम अपना दिमाग शांत रख सकते हो, कीप your head का मतलब शांत रखना, when all about you are losing theirs, जब तुम्हारे आसपास सभी लोग अपना दिमाग खो रहे हों, उन्हें गुस्सा आ रहा हो, and blaming it on you, और इसका ब्लेम वो तुम्हें दे रहे हों, अगर ऐसे सिचुएशन में भी तुम्हारा दिमाग शांत रहता है। If you can trust yourself when all men doubt you, अगर तुम खुद पर विश्वास कर सकते हो जब सभी लोग तुम पर डाउट कर रहे हैं, उन्हें तुम पर विश्वास नहीं है। But make allowance for their doubting too, मगर साथ ही तुम उनके डाउट्स को भी अलाउ कर रहे हो, यानी उनके डाउट्स को भी तुम समझ रहे हो और उनका कारण ढूंढ रहे हो। If you can wait and not be tired by waiting, अगर तुम इंतज़ार कर सकते हो और ये इंतज़ार तुम्हें थकाता नहीं है, बोर नहीं करता है। और being lied about, don't deal in lies, या अगर तुम्हारे बारे में झूठ कहा जाता है या तुमसे झूठ कहा जाता है तो तुम उन लाइज का हिस्सा नहीं बनते हो, उससे डील नहीं करते हो, उन्हें छोड़ देते हो। और being hated don't give way to hating, या अगर तुमसे कोई नफ़रत करे तो तुम उस नफ़रत का रास्ता नहीं देते हो, उसे बढ़ाते नहीं हो, बल्कि तुम खुद उससे नफ़रत नहीं करते हो। And yet don't look too good nor talk too wise, और इतना होने के बाद भी तुम बहुत अच्छे नहीं दिखते हो या बहुत ज़्यादा समझदार नहीं बनते हो सबके सामने, लोगों को ऐसा नहीं समझने देते हो। If you can dream and not make dreams your master, यानी अगर तुम सपने देख सकते हो और उन सपनों को अपना मास्टर नहीं बनने देते हो, यानी तुम्हारे सपने तुम पर रूल नहीं करते हैं, तुम्हें परेशान नहीं करते हैं। If you can think and not make thoughts your aim, यानी अगर तुम सोच सकते हो और केवल थॉट्स को अपना एम या अपना मकसद नहीं बना लेते हो, यानी तुम एक्शंस के साथ उन्हें पूरा भी करते हो। If you can meet with triumph and disaster, friends triumph का मतलब होता है जीत, डिज़ास्टर का मतलब होता है हार। तो अगर तुम अपनी जीत और हार से मिलते हो, and treat those two imposters just the same, और उन दोनों इम्पोस्टर्स को यानी उन दोनों धोखेबाजों को एक जैसा ट्रीट करते हो, तुम्हारे लिए उन दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है। If you can bear to hear the truth you have spoken twisted by knaves to make a trap for fools, यानी अगर तुम वो सच सुनकर उसे सह सकते हो जिसे तुमने कहा था, मगर कुछ नेव्स ने, कुछ बुरे लोगों ने उसे ट्विस्ट करके बदल दिया और उसे बेवकूफ़ लोगों के लिए एक जाल बना दिया, अगर तुम ये बात सह सकते हो। और watch the things you gave your life to broken, या जिन चीज़ों को बनाने में तुमने अपनी ज़िंदगी दे दी उन्हें टूटा हुआ देख सकते हो। And stoop and build them up with worn out tools, और तुम झुककर उन चीज़ों को दोबारा बना सकते हो उन्हें अपने पुराने औजारों से। वॉर्न आउट टूल्स यानी पुराने औजार जो घिस चुके हैं। If you can make one heap of all your winnings, यानी अगर तुम अपनी सभी जीत की, अपनी सभी अचीवमेंट्स को एक ढेर बनाते हो उनका, and risk it on one turn of pitch and toss, और एक पिच एंड टॉस का गेम खेलते हो, उन्हें रिस्क में डालकर, दांव पे लगाकर, and lose and start again at your beginnings, और उस पिच एंड टॉस के गेम में हार जाते हो और फिर उन अचीवमेंट्स को खो देते हो और शुरू से स्टार्ट करते हो। And never breathe a word about your loss, और कभी अपनी हार के बारे में एक शब्द नहीं कहते हो, बस आगे बढ़ते चले जाते हो। If you can force your heart and nerve and sinew, यानी अगर तुम अपने हार्ट को, अपने दिल को, अपने नर्व्स को, यानी अपने नसों को और अपने सिन्यू यानी अपनी पेशियों को, मसल्स को, इन तीनों को अगर तुम फोर्स कर सकते हो to serve your turn long after they are gone, कि भले ही उनकी ताकत खत्म हो जाए मगर ज़रूरत के वक्त ये तीनों तुम्हारी मदद करें, अगर तुम इन्हें इस काम के लिए फोर्स कर सकते हो। And so hold on when there is nothing in you, और तब भी ये तीनों तुम्हारे पास रहें जब तुम में कुछ भी ना बचा हो। Except the will which says to them hold on, केवल तुम्हारी विल यानी तुम्हारी इच्छा शक्ति को छोड़कर जो उन तीनों को कहती है, तुम्हारी हार्ट को, तुम्हारी नर्व को और सिन्यू को, होल्ड ऑन यानी रुके रहो, डटे रहो। If you can talk with crowds and keep your virtue, यानी अगर तुम एक भीड़ से बात करते हो और फिर अपने गुणों को बनाए रखते हो, उस भीड़ में उन्हें खोते नहीं हो। और walk with kings nor lose the common touch, या अगर तुम राजाओं के साथ चलते हो, उनके बीच रहते हो और फिर भी अपनी सादगी को, अपनी सिंप्लिसिटी को नहीं भूलते हो। कॉमन टच का मतलब होता है सादगी। If neither foes nor loving friends can hurt you, और अगर ना तो तुम्हारे दुश्मन ना ही जो तुम्हारे प्यारे दोस्त हैं वो तुम्हें हर्ट कर सकते हैं, नुकसान पहुंचा सकते हैं। If all men count with you but none too much, यानी अगर सभी लोग तुम्हारे साथ फ्रेंडली हो जाते हैं, घुल मिल जाते हैं, मगर ज़रूरत से ज़्यादा नहीं। If you can fill the unforgiving minute with sixty seconds worth of distance run, यानी अगर तुम इस बीते हुए मिनट के सिक्सटी सेकेंड्स को वर्थ कर देते हो, इनका सही यूज़ कर लेते हो, इन्हें वेस्ट नहीं होने देते, इस सिक्सटी सेकेंड्स के टाइम को वेस्ट नहीं होने देते। अब इन लास्ट टू लाइंस में पोइट हमें बताते हैं कि अगर ये जितने भी केस उन्होंने कहे, इन सभी में हम करेक्ट ऑप्शन को चूज़ करते हैं, अपने आप को सही रखते हैं, अपना गुड बिहेवियर रखते हैं। Yours is the earth and everything that's in it, यानी ये पूरी अर्थ, ये पूरी धरती तुम्हारी है और जो कुछ भी इसमें है वो सब तुम्हारा है।
And which is more, you will be a man, my son. और इससे भी बड़ी बात यह है कि तुम एक मैन बनोगे, एक इंसान बनोगे, मेरे बच्चे। फ्रेंड्स, यहाँ पर ये पोएम ख़त्म होती है। ये बहुत ही पॉपुलर पोएम है और इसमें बहुत ही सिंपल लैंग्वेज का यूज़ हुआ है। लेकिन अगर आप इसे ठीक से पढ़ें, इसके हर एक केस को पढ़ें, तो आपको खुद ही पता चलेगा कि ये पोएम कितनी डीप मीनिंग को सिंबलाइज करती है। तो फ्रेंड्स, ये थी Rudyard Kipling की पोएम IF.